आम लोगों की ज़रूरत होती है कि जिस इलाके में वह रह रहे हैं, वहाँ की सड़कें, वहाँ की नालियाँ, नाले, गलियाँ जो हैं, वो सही तरीके से बनी हो, ताकि उनको किसी तरह की भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। लेकिन सरकार के ऐसे दावे कि डेवलपमेंट हर इलाके में की जा रही है, सही दिखते प्रतीत नहीं होते हैं। इस समय हम Rohi Morh में मौजूद हैं। ये Rohi Morh इलाका जो है वो जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के Ward No 73 में स्थित है। लेकिन यहाँ के इलाके में हम यहाँ पहुँचे हैं। यहाँ पर हालात आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ की गलियों की, सड़कों की हालत बुरी है। पानी की निकासी के लिए यहाँ पर किसी तरह की भी ड्रेन का कोई व्यवस्था यहाँ पर नहीं की गई है। और सबसे हैरानगी की बात है कि ये इलाका पहले पंचायत में हुआ करता था, लेकिन पिछली बार ही इसे जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में जो है लाया गया, लेकिन तब भी यहाँ पर डेवलपमेंट के नाम पर कुछ भी ऐसा कार्य नहीं हुआ है। इस समय हमारे साथ इसी इलाके के कुछ निवासी हैं, रेजिडेंट्स हैं, इनसे बातचीत करते हैं, इनकी समस्या के बारे में जानते हैं कि ये जो आपने अभी समस्या बताई है, थोड़ा इसके बारे में हमें बताएं कि क्या परेशानी यहाँ चल रही है।
ठीक है सर। सर, मैं रे यहाँ Rohi Morh की रहने वाली हूँ। हम Ward No 73 से बिलोंग रखते हैं, लेकिन यहाँ पे ना काफ़ी देर से, मतलब साल दो साल हो गए, अब बल्कि तीन चार साल हो गए, यहाँ गलियों का बहुत बुरा हाल है। और मतलब इतना पानी इकट्ठा हो जाता है, यहाँ से बच्चे भी निकलना मुश्किल हो जाते हैं, बड़े छोटे जो भी हैं, हमारे लिए इतना मुश्किल हो जाता है। इतनी गंदगी है यहाँ पे, मच्छर पैदा हो रहा है, बच्चे बीमार हो जा रहे हैं। लेकिन इतनी बार कोई आता है, कोई सुध लेता ही नहीं है, आके बस देख के चले जाते हैं, लेकिन कुछ कोई काम ही नहीं करता है यहाँ पे। और हम यही चाहते हैं कि यहाँ की थोड़ी हमारी थोड़ी मतलब जो लोकेलिटी है ये ठीक हो, साफ हो, बच्चों को बच्चों को बड़ों को आने जाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। बस यही हमारा मसला है कि कम से कम बड़ी रोडें तो ठीक करवा रहे हैं सारे, लेकिन छोटी वाली तो कम से कम होनी चाहिए। यहाँ से हर कोई निकलता है, छोटा बड़ा, छोटे बच्चों को इतनी मुश्किल हो जाती है कि यहाँ यहाँ तक पानी होता है। मतलब अगर हम यहाँ पे नाव भी चलाए ना तो वो भी चल सकती है आराम से।
मतलब नालियाँ नहीं है यहाँ?
नालियाँ नहीं है, बस एक नाली हो ताकि पानी आराम से निकल जाए और ये गली पूरी साफ हो जाए।
तो अभी आपने बताया कि परसों यहाँ बारिश हुई है, तो क्या हालात है यहाँ के?
हाँ जी सर, हम Rohi Morh के रहने वाले हैं। तो हालात क्या थे कि यहाँ से गुजरा ही नहीं जा रहा था। हमारी बाइकें यूँ तक कि गाड़ियाँ भी ख़राब हो गई हैं, तो गाड़ी पे निकलना भी बड़ा मुश्किल था। तो ये मसला तो हमारा हल होना चाहिए भाई। बड़े परेशान हैं, हमारी नालियाँ और सीवरेज सब यहाँ आने चाहिए। आते हैं कि नालियाँ बनाएंगे, लारा लप्पा करके चले जाते हैं कि हम इलेक्शन लड़ेंगे, वोट हमें देना तो बनाएंगे, जब बनाएंगे तभी वोट मिलेगी। अब तो हम वोट देने वाले नहीं हैं भाई। हाँ, ठीक।
ये बुजुर्ग महिला भी हैं हमारे साथ इस पूरे इलाके के, ये भी यहाँ के निवासी हैं, इनसे भी पूछते हैं। माता जी, थोड़ा बताओगे कि क्या है यहाँ के हालात?
यहाँ पे बहुत हालात बहुत ख़राब हैं, सड़क पानी पानी हो जाती है, कीचड़ हो जाता है, चला नहीं जाता है इधर से, बहुत मुश्किल होती है।
तो किस चीज़ की कमी आपको यहाँ पे लग रही है?
फिर जहाँ पे चला नहीं जाता है।
बड़ों के साथ साथ बच्चे भी यहाँ पर परेशान हैं जो स्कूल जाते हैं। जब भी बारिश होती है और उस वजह के कारण उन्हें कई मुश्किलों का यहाँ पर सामना करना पड़ता है। पूरी इस गली में जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर पानी ही पानी होता है, जिस वजह से उस जगह से निकलना मुश्किल हो जाता है। हमारे साथ इसी तरह के एक अभी स्टूडेंट हैं, इसी इलाके के रहने वाले हैं, इनसे पूछते हैं। आपका नाम क्या है?
हमारा नाम कन्हैया रैना है।
आ, मुझे ये बताओ कन्हैया कि किस तरह की मुश्किलों का फिर सामना करना पड़ता है जब बारिश हो जाती है, कैसे हालात होते हैं?
यहाँ के बहुत बुरे हालात होते हैं। जब हम स्कूल जाते हैं तो हमें दिक्कत होती है बहुत। तो जब हम आते तो हमारे कपड़े भी गीले हो जाते, तो इसलिए।
मतलब यहाँ पर पानी होता है, फिर आप कैसे गुजरना पड़ता है? क्या आप शूज उतारने पड़ते हैं, कैसे निकलते हो फिर?
शूज़ उतार के निकलना पड़ता है फिर।
तो हर बार ऐसा ही होता है जब भी बारिश होती है, पानी पानी होता है यहाँ पर, तो फिर आपका आपका कहीं मन करता होगा कि छुट्टी मार लें?
हाँ।
देख ही रहे हैं कि यह हमारे रोड की क्या कंडीशन है। ये एक रोड ही नहीं है, Rohi Morh में जितनी भी हमारी ये गलियां हैं सबकी हालत ख़राब है। और नाली की खासकर पानी का निकास भी नहीं है। और बड़ी हैरान की बात है कि ये Ward No. 73 में हम लोग 73 वार्ड नंबर हमारी, आधे वार्ड नंबर में डेवलपमेंट हो रही है तो आधे में नहीं हो रही है। अपर काठीगढ़ जो वार्ड नंबर है स्टार्टिंग, वहाँ सब पैसा वहीं लग रहा है। और हमारी ये जो वार्ड है ये भी इम्तियाज़ बरता जा रहा है, क्योंकि ये हमारी ये सारी जो कम्युनिटी है, ब्राह्मण कम्युनिटी है हमारी ये, तो ऊपर मिक्स कम्युनिटी है, वहाँ सब हो रहा है। तो जहाँ तक मैं समझता हूँ कि ये जो कॉरपोरेटर हैं, ये सरदार साहब हैं, तो उनकी वजह से ये यहाँ डेवलपमेंट बिल्कुल ही नहीं हो रही है, ज़ीरो है। ये देख लीजिए, कम से कम चार पाँच साल हो चुके हैं ये म्यूनसिपलिटी बनी हुई, हमें म्यूनसिपलिटी का कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा। कि हालात ये हैं, उससे तो हमारे वो रूरल ये ठीक था, कुछ तो पंचायत का बजट आता था, कुछ तो बनता था। म्यूनसिपलिटी के बनने के बाद हमारी हालत बहुत ही खस्ता हो गई है, हमारी डेवलपमेंट कोई नहीं हो रही है, कोई गली नहीं, नाली नहीं, कोई वो साफ़ सफाई का जो है ना होना चाहिए। जैसे स्वीपर आते हैं, बाकी सब जगह होता है, ऊपर गाड़ी गाड़ आ रहे हैं, लेकिन यहाँ कोई स्वीपर भी नहीं आ रहा है जो साफ़ सफाई के लिए थोड़ी बहुत कहीं मतलब गंद पड़ा हुआ है, रट्टे पड़े हुए हैं, नाले पानी रुका हुआ है, कोई साफ़ सफाई नहीं है।
यहाँ के लोगों की समस्याओं को आपने खुद उनकी जुबानी सुना है कि किस तरह के बद से बदतर हालात हो जाते हैं जब यहाँ पर बारिश होती है और टूटी फूटी हुई इनकी ये सड़कें हैं, गलियां हैं और यहाँ पर किसी तरह का भी ड्रेन का, नाली नालों का कोई भी प्रावधान नहीं है। कितनी मुश्किलें हैं। आ, उम्मीद करते हैं कि सरकार तक उनकी ये परेशानी, ये बात पहुंचे और उनकी, उन्हें इस मुश्किल से जल्द से जल्द जो है राहत मिले।